राम राम में दोस्तों, जो साथी इस विचार में हैं कि हम लड़ाई जीत गए, खुश होकर अपने घर जा रहे हैं, तो बहुत बड़ी गलतफहमी में है। ना तो अभी तक ये हुआ है, ये 2016 में भी हुआ था, सरकार ने बोल दिया था हम सभी केस वापस लेंगे, वो केस दोबारा फिर हो गए। सरकार ने बोल दिया हम कमेटी बनाएंगे, कमेटी 2011 में भी बनी थी। इस गलतफहमी से बाहर निकल के जो चाहते हैं कि एमएसपी किसानों का हक है और वो मिलना चाहिए, तो उसके लिए आवाज़ उठाएं, ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाएं। चाहे अगर आपको करना पड़ता आप छोटी छोटी शुरुआत करके भी इसको बड़ी शुरुआत बना सकते हैं। ये आपने देख लिया है कि छोटी छोटी जो टुकड़ियाँ होती हैं उनसे बड़ी सेना कैसे बनती है, वो आपको इस आंदोलन ने सिखा दिया है। पीछे ना रहें, अपनी आज से अभी से शुरुआत करें, अपनी टुकड़ियाँ बनाएं, अपने धरना प्रदर्शन जो आपने करना है कहीं पर भी आप अपना धरना लगाएं। एक चीज़ का ध्यान रहे कि उसमें राजनीतिक ना घुसने पाए। अगर राजनीति घुस गई फिर ये इतना बड़ा जन आंदोलन होगा और फिर ऐसे ही खराब होता चला जाएगा, जैसे अभी हो रहा है ना। बहुत लोगों के सवाल हैं कि इतना बड़ा आंदोलन था, ये कैसे हो गया? तो सीधा सा उसका एक ही जवाब है कि आप तब कहाँ थे, आप क्यों नहीं शुरुआत कर रहे थे? बोल बोल के सबका गला बैठ गया कि ये हो रहा है, ये हो रहा है, नहीं आपने ध्यान दिया। अभी तो आप ठीक है, खुश हो, इसका रिजल्ट आपको एक महीने दो महीने बाद और चुनाव के जस्ट बाद तो आपको इसका रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। ये याद रखना, इस चीज़ को भूल मत जाना कि चुनाव जैसे ही चुनाव खत्म होगा आपको रिजल्ट मिलेगा। जैसे 2016 वाले रिजल्ट अभी मिलते जा रहे हैं, 2021 में आपको रिजल्ट मिल रहे हैं ना, ऐसे ही इस आंदोलन के रिजल्ट मिलेंगे आपको। समय रहते अपनी आंखें खोल लो और जितने राजनीतिक आपके बीच में घुसे हुए थे इनको दूर करो। जब तक राजनीति घुसी रहेगी तब तक एक गरीब की, किसान की, आम इंसान की कोई मांग उठा ही नहीं पाएगा। गरीब गरीबों की मांग उठाते उठाते लोग गाड़ियों वाले हो जाते हैं, धन्ना सेठ बन जाते हैं, वो गरीब वहीं रहता है, वो बोल नहीं पाता। और जो दूसरे बोलने के लिए चलते हैं उनके हाथ में झंडा पकड़ा दिया जाता है कि आप आराम से अपने जयकारे लगाओ और इन नेताओं के पीछे पीछे चल दो। कब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी हमें नहीं पता, लेकिन इस सवाल का जवाब हम तो ढूंढ रहे हैं, आप ढूंढोगे या नहीं ढूंढोगे वो आपके ऊपर है। कब आप इसको ढूंढ पाओगे, जिस दिन ढूंढ पाओगे ऐसे ही लेट हो जाओगे जैसे 2016 वाले लेट हो रहे हैं। उनका भी दिल कर रहा था इस आंदोलन में शामिल होने का, जो शामिल हुए फिर केस लगे, फिर उठे, वो कहीं ना कहीं जाकर राजनीतिक पार्टियों की सपोर्ट में चले गए कि हमने ये राजनीतिक पार्टियां ही बचाएंगी। बचाना ही राजनीतिक पार्टियों ने है, तो फिर क्यों दिखाते हो कि यह जन आंदोलन बन गया था? पहले ही कहा था नेता सिर्फ मुद्दे हैं, मुद्दों पे कायम नहीं रहे तो ये ठोकर खाई। अभी भी अगर इस ठोकर से संभलना चाहते हो तो खड़े हो, अपनी आवाज़ उठाओ मजबूती के साथ। नहीं उठा सकते तो आराम से अपने घर पे आराम करो। जो आवाज़ उठा रहे हैं ना उनकी भी टांग खिंचाई मत करो। सभी साथियों को राम राम भाई।